एक्सक्यूज मी, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे Excel में Running Total कैसे निकालते हैं। हालाँकि हम जो एग्जाम्पल लेंगे वो डेली जो लाइफ है हमारी, उस डेली लाइफ में जो हम टास्क परफॉर्म करते हैं वही एग्जाम्पल हमने Excel की शीट पे उठाया है। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, यहाँ पर मेरे पास वन टू टेन तक डेज हैं। अब मेरी डेली रिक्वायरमेंट मिल्क की होती है, कभी मैं वन के जी मिल्क लेता हूँ, कभी टू के जी लेता हूँ, कभी फोर के जी, कभी सिक्स के जी। इस तरीके से डेली बेसिस पर मेरा कुछ मिल्क का रिक्वायरमेंट होता है, ऐसा मान लेते हैं। अब जो पर केजी की जो कॉस्ट है वो है ट्वेंटी फाइव रुपीज पर केजी। अब मुझे क्या निकालना है, ट्वेंटी फाइव के हिसाब से इन सभी का मुझे डेली बेसिस पर टोटल निकालना है। तो सिंपली हम क्या करेंगे, यहाँ पर इक्वल टू पुट करेंगे, देन जो इसका एड्रेस है वो है आपका बी थ्री। आप वन के जी पे क्लिक करेंगे, बी थ्री कर देंगे, देन मल्टीप्लाई पुट करेंगे, देन यहाँ पे ट्वेंटी फाइव के जी पे पुट करेंगे। अब जैसे ही आप एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपको ट्वेंटी फाइव आउटपुट में मिल जाएगा। जब आप इसको ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपका जो ये आंसर है सही है, पर जब आप इसको डाउन की तरफ ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे अभी आपका आंसर रॉन्ग होना स्टार्ट हो गया है। अब ये रॉन्ग क्यों हो रहा है? क्योंकि यहाँ पे आप देखेंगे ये जितने भी केजी हैं इन सबका जो मल्टीप्लाई होना है वो होना है 25 से। अब इस केस में क्या हो रहा है, इसका मल्टीप्लाई इससे हो रहा है, पर अगर आप 50 पे डबल क्लिक करके देखेंगे तो इसका जो मल्टीप्लाई 25 रुपीज से होना था वो हो रहा है 25 से, और यहाँ पे इसका मल्टीप्लाई हो रहा है 50 से, जिसकी वजह से क्या हो रहा है, जो रो है वो भी अपने आप को वेरी कर रही है, वो भी अपने आप को चेंज कर रही है। तो इस केस में हमें क्या करना होगा, जो 25 रुपीज हैं इनको टोटल हमें लॉक करना होगा। अब इसको लॉक कैसे करेंगे, इक्वल टू करेंगे, देन टोटल यहाँ पे आपका वन केजी पे क्लिक करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे, देन ट्वेंटी फाइव केजी पे क्लिक करेंगे। कीबोर्ड से आपको एफ फोर प्रेस करना है सिंगल टाइम। तो जैसे ही आप सिंगल टाइम यहाँ पे प्रेस करेंगे दोनों तरफ आपको डॉलर देखने को मिल जाएँगे। तो यहाँ पे हुआ क्या है, बेसिकली ये 25 आपका लॉक हो गया है, देन इसको एंटर प्रेस करना है एंड सिंपली आप क्या करेंगे, इसको ड्रैग करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर ये सभी चीजें इस तरीके से अप्लाई हो जाएँगी। सभी केजी की जो प्राइस है, सिक्स केजी का प्राइस वन फिफ्टी रुपीज हो जाएगा। अब आपको Running Total निकालना है। अब Running Total आप कैसे निकालेंगे, उसके लिए बेसिकली, अ, निकालने से पहले हम ये समझ लेते हैं Running Total होता क्या है। जैसे मैंने यहाँ पे क्या किया, 25 फर्स्ट डे आपने मिल्क लिया तो आपका जो उधार हो गया वो हो गया 25 रुपीस। अब नेक्स्ट डे आपने पचास रुपए का मिल्क लिया, फिर आपने प्लस किया, फिर आपने यहाँ क्लिक किया तो ये इतना हो गया, फिर आपने इक्वल टू पुट किया, फिर इस पे क्लिक किया, प्लस किया, फिर इस पे क्लिक किया, प्लस आपने इस पर क्लिक किया, फिर नेक्स्ट डे आपने डेढ़ सौ रुपये का मिल्क लिया, प्लस आपने पुराने वाले को भी आपने इसमें क्या कर दिया, प्लस करके ऐड कर दिया। तो इस तरीके से आप क्या करेंगे, इसको स्टेप बाय स्टेप निकालेंगे। तो इसमें क्या होगा, आपका बहुत सारा टाइम क्या हो जाएगा, वेस्ट हो जाएगा। तो इस टास्क को वैसे करने के तो बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। तो अब हम इसको Running Total के थ्रू निकालते हैं। आपको सिंपली क्या करना है, इस कॉलम को सिलेक्ट करना है। Then यहाँ पर आपको जी ये बॉटम में येलो कलर का मार्क दिख रहा है, आप इस पे क्लिक कर देंगे। Then यहाँ पर टोटल में जाएंगे, then यहाँ पर आपको मिलेगा Running Total. यहाँ पे एक Running Total आपको यहाँ मिलेगा। Then आप साइड में जाएंगे तो यहाँ पर भी आपको Running Total देखने को मिलेगा। आपको सिंपली इस पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पे Running Total क्या हो गया है, अपडेट हो गया है। अब अगर आप इन सब का टोटल देखेंगे तो जो टोटल आता है वो आ रहा है आपका आठ सौ रुपए। अब जब आप इन सब का भी टोटल देख रहे हैं तो वो भी यहाँ पे कितना है, आठ सौ रुपए है। तो इस तरीके से आप Running Total Excel में निकालेंगे। होप ये आप वीडियो आपको पसंद आया होगा। ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियोस के लिए हमें फॉलो और सब्सक्राइब करना ना भूलें।